दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ सब ठीक ही होंगे। आज मैं एक ऐप का यूज़ आपको दिखाने वाला हूँ जिसका नाम है net speed indicator. जैसे Xiaomi के फ़ोन पे आपका ऊपर नेट स्पीड दिखाता है, इंडिकेट करता है, वैसे सैमसंग के फ़ोन में या फिर दूसरे कंपनी के फ़ोन में ये ऑप्शन नहीं रहता है। तो उसी के सॉल्यूशन के लिए है ये ऐप जिसका नाम है net speed indicator. तो वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि मेरा नया वीडियो आपके पास तुरंत पहुंच जाए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले प्ले स्टोर पे जाइए, उसके बाद सर्च बार पे सर्च कीजिए net speed indicator, सर्च कीजिए। इसके बाद सेकंड में जो ऐप है 42 के बी पर सेकेंड ये आइकॉन है और लिखा है net speed indicator, इसको ओपन कर लीजिए। फिर इसको इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉलिंग हो रहा है, कंप्लीट। अभी ओपन कर लीजिए। फिर देखिए यहाँ पर ऊपर दिखा रहा है नेट स्पीड, notification bar पे देखिए यहाँ पर दिखा रहा है वन के बी पर सेकेंड, जीरो के बी पर सेकेंड, ये इंडिकेट कर रहा है। और इनेबल इंडिकेटर को अगर आप ऑन करके रखेंगे तो ये आपको हमेशा दिखाएगा, जो नेट स्पीड आएगा हमेशा दिखाएगा। उसके बाद जो ऑप्शन है speed to show in indicator icon, तो इसमें टोटल स्पीड दिखा रहा है। तो अगर ये ऑप्शन को आप चूज़ करेंगे ना तो इसमें देखिए डाउनलोड स्पीड लिखा हुआ है, अपलोड स्पीड लिखा हुआ है, ये अलग-अलग से आप देख सकते हो। अगर डाउनलोड स्पीड हम सिलेक्ट करेंगे तो ओनली डाउनलोड स्पीड दिखाएगा, अगर अपलोड स्पीड सिलेक्ट करेंगे तो उसमें अपलोड स्पीड दिखाएगा। तो अब हम टोटल स्पीड करके रखेंगे इसको। फिर नीचे देखिए यहाँ पर जो डाउनलोड स्लैश अपलोड स्पीड दिखा रहा है, इसको ऑन करके रखेंगे ना तो आप notification bar को नीचे लाएंगे तो देखिए यहाँ पर डाउनलोड स्पीड अलग से दिखाएगा और अपलोड स्पीड अलग से दिखाएगा। ये भी आप कर सकते हो। अभी मैं एक डाउनलोड स्टार्ट किया हूँ। डाउनलोड का स्पीड ये देखिए ऊपर दिखा रहा है 2.8 MB per second, 3.1 MB per second, 3.6 MB per second. तो अभी ये notification bar को आप नीचे लाएंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पर डाउनलोड स्पीड और अपलोड स्पीड अलग से दिखा रहा है।
फिर देखिए ये ऐप पे आप दूसरा भी सेटिंग कर सकते हो। अगर आपको नोटिफिकेशन में वो स्पीड आपको नहीं दिखाना है तो वो शो नोटिफिकेशन ऑफ कर दीजिए, तो वो नोटिफिकेशन आपको नहीं दिखाएगा ऐसे। तो ये भी कर सकते हो आप। और भी कुछ सेटिंग है यहाँ पर, अगर आप चाहे तो आप चेक कर सकते हो। Thank you for watching my video. अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। Thank you, see you in next video.